क्या कोई जंग बिना खून बहाई लड़ी और जीती जा सकती है दोस्तों ये बात है साल 1798 की जब श्रीलंका की कैनेडी किंग्डम के आखरी राजा को सत्ता थी गए लेकिन सत्ता संभालने के साथ ही मुश्किल लिहाना शुरू हो गई थी एक मुश्किल थी अंग्रीज जो कि इस राज को अपने काबू में करना चाहती थी दूसरी मुश्किल थी राजा का खुद का प्रधान मंतुरी जिसने जान बूच करे का 18 साल की लड़के को राजा बना दिया था ताकि वो से कंट्रोल कर सकी और आखिर में खुद के लिए सत्ता हडब सकी फिर एक जासूस भी था वो जासूस जिसने ऐसा प्लान बनाया कि बिना किसी जंग के या फिर खूल पहाई इस सामराज्चे का सर्वनाश हो चाए आई जानते हैं आज कि क्या हुआ था दरसल श्री लंका का पावर स्ट्रक्चर काफी इंट्रस्टिंग था क्योंकि वहाँ पर रहने वाले लोग तो सिनहेलीज थे जो की बहुत धर्म को मानते थे लेकिन वहाँ पर राज भारत से आए हुए साउथ इंडियन किंग्स किया करते थे जिया ऐसे ही एक पिली मथलवक जो की खुद सिनहेलीज थे उन्होंने सोचा कि सत्ता को हत्याने का इससे अच्छा मौका शायद उन्हें फेर ना मिल पाए और इसलिए उन्होंने 18 साल के प्रिंस कन्ना सामी नाइडू को गद्दी पर बैठा दिया और राजा बनने के बाद कन्ना सामी ने अपना नाम बदल कर रख लिया था श्री विक्रमा राज सिनहा अब विक्रमा राज सिनहा को राजा तो ये सोच कर बनाया गया था कि वो एक पपिट की तरह रहे का क्योंकि वो जादा पढ़ा लिखा भी नहीं था और नहीं उसका अधिकार सत्ता पर बन पाता लेकिन प्रधान मंत्री पिली मथलवा को जब ये समझ में आया कि अब बात उसके कंट्रोल में नहीं रही है जस्वजह से उसने अंग्रेसों को अप्रोच किया कि वो धीरे धीरे श्रीलंका के बाकी हिस्सों में खुद को मस्बूत कर रहे थे यहां पर कुछ हस्टोरियंस कहते हैं कि पहले प्रधान मंत्री और अंग्रेसों के बीच में समझोता हो गया था और उसके बाद अंग्रेसों ने 1803 में कैंडी पर हमला कर दिया था और कई जगाओं पर ये कहा जाता है दोस्तों कि प्रधान मंत्री ने राजा को अंग्रेसों के आगे नहीं टिक पाए इस वाड के बाद राजा को भी समझ में आ गया था कि इसके पीछे प्रधान मंत्री की साज़िश थी और उसने अपने ही प्रधान मत्री तिली मथलवा को मौत की सजा सुना दी अंग्रेजों के खिलाफ इस जंग के बाद राजा ने अपनी लिखी जॉन एक बिटिश सिवल सर्वेंट था जो इस वक्त श्री लंका में ही पोस्टेट था और जॉन की सबसे बड़ी खोबी ये थी कि वो सिनहेली भाषा ना सिर्फ जानता था बलकि उससे ये भाषा इतनी पसंद थी कि उसने इसमें कई कवी ताइं भी लिखी थी यही बार किस तरह से चलता है सिनहेली इस और तमेल लोगों के बीच में क्या डिस्प्यूट से लोकल चीफ्स क्यों राजा से खुश नहीं है और कौन-कौन राजा की गद्दी पर बैठने का सपना पाल रहा है वहीं दूसरी और पिली मथालवा की मर जाने के बाद राजा ने इहली पॉला नाम के दूसरे व्यक्ति को अपना प्रधान मंत्री बना लिया था जो इससे पहले गेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर के पतपर था और मज़ेदार बात तो यह है कि इहली पॉला दरसल पिली मथालवा का भतीचा था अब इहली पॉला की कहानी को भी लोग द है गया था जो कि इहीं लिपॉला से काफी जलता था और इहीं लिपॉला के खिलाफ उसने राजा की कान भरने शुरू कर दिये थे ऐसा भी मुम्किन है कि प्रिटेश सोर्सेस ने जान गूच कर इस तुरह के स्टोरी कड़ी हो क्योंकि जॉन डी ओईली इस बीच में महला कल्चर का दुश्मन है इसके साथ साथ वो एक अयाश है जो कई औरतों को अपने पास रखता है और सारा दिन नशे में चूब रहता है अब ये मुम्किन है कि इन क्लेम्स में थोड़ी बहुत सच्चाई भी रही हो लेकिन जॉन नहीं इतना बड़ा चड़ा कर बताना चाहता है जिस वज़ा से उसने इही लिपोला को तुरंथ ही अपने दर्वार में तलब किया लेकिन वो इतना डर गया था कि वो कहीं छुपकर बैठ गया और नहीं आया इसके बाद इही लिपोला को एक बार फिर ये वार्निंग भेजे गई कि अगर वो नहीं आता है तो कि सजा उसके परिवार को झेलनी पड़ेगी जब इसके बाद भी इही लिपोला नहीं आया तो उसकी पत्नी और बच्चों को बुलाया गया सभी को मौत की सजा दी गई और श्री लंका में ये कहानी भी बहुत मशूर है कि जब इही लिपोला के बड़े बेटे को ये पता चला कि वो मरने वाले हैं तो वो रोने लगे और तभी उसका छोटा भाई जिसकी उम्र उस वक्त सिर्फ दस साल की थी उसे हिम्मत बांधने के लिए कहता है और साथ ही गार्ट्स को इशारे से अपनी करतन काटने के लिए कहता है इस प्रसंग के ऊपर इही लिपोला के छो चला गया और जो हाई सोसाइटी के लोग थे वो भी अपनी जान को लेकर भैवीत उठे जॉन डी ओईली की अफ़पाहों ने कुछ इस तरह से काम कर दिया था कि लोगों को लगने लगा था कि राजा सच मुच में उनके खिलाफ हो गया है और वो किसी भी पल किसी को भी राजा के खिलाफ हो चुकी थी इसलिए राजा के पास महां से भागने के लाबा कोई आप्शन नहीं बचा था इसके कुछ समय बाद दोस्तों राजा अपनी दोनों राणियों के साथ एक घर में मिला और उसे भारत के वेलोर में भेज़ दिया गया था राजा के जाने के बिटिश क्राउन और कैंडी के अलग-अलग चीफ्स के बीच में एक फ्रीटी साइन हुई जिसके मताबिक अब कैंडी भी बिटिश क्राउन के अधीन हो गया था लेकिन इस फ्रीटी को साइन करने के बाद लोकल चीफ्स को ये रियलाइज हुआ कि उनके साथ कितना धोका किया गया है इन चीफ्स को लगा था कि राज़ा के ना होने पर उन्हें जादा फ्रीडम विली की और वो अपने कल्चर को जादा आसानी से प्राक्टिस कर पाएंगे लेकिन राज़ा विक्रमा राज सिनहा की जगह अब इन पर इंगलैंड के राज़ा का राज था जो ग्रेट रेबेलियन ओफ 1817 से 1818 के नाम से जाना चाहता है इस वद्रोह को ब्रिटिशर्स ने थोड़ी से मुश्किलाद के बाद दबा दिया और ब्रिटिश रूल को चालेंज करने लवाला कैंडी या पूरे श्रीलंका में कोई नहीं बच्छा था इस रेबेलियन के अफ़ाहों के दम पर एक स्पाई ने एक पूरे राज्य को कन्विंस कर दिया कि अंग्रेज उनके दोस्त है और उनका अपना राजा उनका दुश्मन है अदोसों जॉन डी ओईली का भी अंत बहुत अच्छा नहीं था वो 1832 में अपनी मौत से पहले ब्रिटिश सरकार द् अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप इस चैनल पढ़ना है तो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले